इस एपिसोड में दोस्तों अपडेट लेने वाले हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का एंड काफ़ी सारे जने एक ब्रॉड चीज़ ये कह रहे हैं कि यहाँ पे स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा उन्हें प्रॉब्लम आ रही है। मतलब यहाँ पे काफ़ी सारे इश्यूज ये रह रहे हैं कि स्टॉक को होल्ड करें फर्दर या ना करें। देखो एक फैक्टर आपको समझना पड़ेगा आई एक्स के अंदर कि इसने प्रीवियसली एक मैसिव रिटर्न जनरेट करा था एंड उसके बाद जो है स्टॉक काफ़ी लंबे समय तक के लिए भी जो है कंसोलिडेशन जोन में चला जाता है। अभी अगर आप देखोगे आई एक्स के अंदर वॉल्यूम ग्रो हुई है एंड ये है क्या बेसिकली ये एनर्जी एक्सचेंज है, ये ट्रेड्स प्रोवाइड करता है ऑनलाइन तरीके से। तो बिजनेस में कोई एज सच अगर आप देखोगे प्रॉब्लम नहीं है, बट अगेन पब्लिक एक्सपोजर इतना ज़्यादा है, इतने सारे जनों के पास में स्टॉक है, तो वहाँ पे स्टॉक में रैली भी फंसती है। और दूसरी चीज़, इतने ब्रॉड अगर ब्रेकआउट्स बना दिए हैं स्टॉक ने, पहले ही इतना रिटर्न बना दिया तो उसके बाद के लिए वो कितने समय तक कौन, क्योंकि देखो कोई भी स्टॉक 100% सी ए जी आर नहीं करने वाला है, 150% सी ए जी आर नहीं करने वाला है। यूजुअली एक टाइम होता है, रैली आती है, दो साल के अंदर 500% रिटर्न बनाया, फिर पाँच साल का कंसोलिडेशन जोन गया, तो सात साल के अंदर रिटर्न एवरेज हो गया। तो ये फैक्टर मुझे लगता है आपको बहुत स्ट्रांगली समझना पड़ेगा। इसलिए आई एक्स से अभी होप करना मुझे लगता है थोड़ा सा विशफुल ज़्यादा है as compare to strong fundamental backgrounds. तो वो एक फैक्टर समझना है मुझे लगता है। दूसरी चीज़ अगर आप यहाँ पर देखेंगे, सेल्स थोड़ी सी ड्रॉप हुई है कंपनी की एंड कोविड के बाद ये ऑनलाइन ट्रेडिंग के अंदर इन जनरल प्रॉब्लम आई है। अब एनर्जी एक्सचेंज का हमें बहुत ब्रॉड आइडिया नहीं है क्योंकि इनका डेटा अभी तक हमने स्टडी नहीं करा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी बढ़िया है। देखो 401 करोड़ के सेल्स में सिर्फ एक्सपेंसेस 64 करोड़ के हैं, 336 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बनाया, नेट प्रॉफिट 293 करोड़ का बनाया। तो कंपनी के पास में पैसे लिटरली जैसे हम लोग कहते हैं छापने के लिए एक बहुत बढ़िया मशीन उनके पास में है एंड वो इनके पास में एक बहुत बड़ा एडवांटेज है डेफिनेटली। अभी एफ I I S ने वापस से स्टेक बनाना चालू करा है स्टॉक में, डी I S ने थोड़ा सा कम करा है एंड पब्लिक के पास में 60% है। तो पब्लिक के पास में हमें कहीं ना कहीं लगता है थोड़ा सा स्टेक कंपैरेटिवली ज़्यादा है। And D P V L ventures L L P ने भी यहाँ पे एक नया स्टॉक बाय करा है। एंड देखो यहाँ पे हम लोग के पास में क्योंकि एक टाइम बाउंडेशन होता है कि हम बहुत ज़्यादा बताते हैं तो यूजुअली लोग इंटरेस्टेड नहीं होते, बट जो जेन्युइनली इंटरेस्टेड है आई ई एक्स के बारे में जानने में, मैं डेफिनेटली आपको कहूँगा कि इन इस वेंचर फर्म के और इन्वेस्टमेंट्स को देखें, उन्होंने कैसा परफॉर्म करा है वो देखें, उससे आपको ब्रॉड आइडियाज़ लगेंगे। उसके बाद ये एनुअल रिपोर्ट जाकर ज़रूर पढ़ें, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो this is one thing that I, I will, uh, say कि आपको ये करना चाहिए if you are actually interested in I E X. नया डिविडेंड अपडेट है 28 जुलाई 2023 का, एक रुपये का डिविडेंड यहाँ पे आपको शेयर होल्डर्स को मिलेगा।
और यहाँ पर अगर हम लोग एक ब्रॉड रेजिस्टेंस देखते हैं स्टॉक में 175 रुपीज़ के आसपास में, डाउन साइड पे अगर हम एक सपोर्ट रीजन देखते हैं तो वो 126 के आसपास में। फाइनली हमें लगा था स्टॉक बॉटम आउट कर रहा है, बॉटम आउट किया भी था, यहाँ से जो ब्रेकआउट्स आए थे वो मैसिव होते हैं। अच्छा, एक और चीज़ है जो आपके साथ में शेयर करना चाहेंगे, आ, हर जगह फॉलो नहीं होती है बट एक अच्छा इंडिकेटर होता है जिसे कहते हैं। देखो ये जो रैली होती है ना जो इस तरीके से आ रही है, इसमें हमेशा थोड़ा सा डरना चाहिए। रैली हमेशा वो अच्छी है जो 10%, 15%, 20% स्टॉक ऊपर जाए, उसके बाद 10% का रिटेस्ट भी करे, तो वो रैली जो है हमें लगता है आइडली ज़्यादा बेटर होती है, तो उस पर आप फोकस करिएगा। जो भी स्टॉक इस तरीके से रैली लेते हैं उनकी जो रैली होती है वो लास्टिंग होती है। ये रैलीज अगर आप देखोगे तो लास्ट नहीं करती हैं, जो सेम चीज़ आप देख पा रहे हो। 162 के लेवल से वापस से ब्रेकडाउन देखने को मिला है। आइडली अगर आप यहाँ पे स्टॉप लॉस प्लेस करते हैं तो हमें लगता है 150 के लेवल पे आपने किया होगा एंड वहाँ से फाइनली स्टॉक ने रिटेस्ट करा और ब्रेक ब्रेकडाउन ले लिया। अभी स्टॉक हेड होता हुआ नजर आ सकता है 133 और 126 की लेवल्स की तरफ। यहाँ तक अगर स्टॉक जाता है तो डेफिनेटली पुराने शेयर होल्डर्स को थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बट क्या करें वो तो लेवल रहेंगे ही। दूसरी चीज़ ये कि जिन्होंने ऊपर पोजीशन बनाई है, क्योंकि जैसा हम लोग बात कर रहे हैं पब्लिक एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है 160 170 पे, तो देखो मार्केट में रैली जब आएगी सारे स्टॉक्स चलेंगे, आपको एक लेवल मिल जाएगा वापस से सेल ऑफ करने के लिए, वहाँ आप सेल ऑफ कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे पोजीशन स्विच भी कर सकते हैं किसी ऐसे स्टॉक में जहाँ ऑलरेडी एक प्रीवियस मोमेंटम मिल रहा हो, तो it is up to you आप किस तरीके से सोचते हैं मार्केट को, ये आपके पर्सपेक्टिव पर डिपेंड करेगा। हम आपकी जगह होते तो प्रॉब्ली स्विच करने की कोशिश करते। एंड एपिसोड पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, Instagram पे हमें फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।